Hello my dear viewers, how are you all? कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, चलिए हम स्टोरी के साथ चलते हैं। मैं आप लोग को स्टोरी सुनाने जा रही हूँ Anjani Mohabbat ki shuruaat। सो गाइस, ऑब्वियसली मैंने कुछ दिन ब्रेक ले लिया है, इसके लिए सॉरी। एंड चलिए प्रीवियस पार्ट के साथ थोड़ा सा कदम बढ़ाते हैं, फिर स्टोरी आगे बढ़ाएंगे। ओके, सो प्रीवियस पार्ट में कुछ ऐसा हुआ था कि जो हमारी जान होती है अपनी फ्रेंड के साथ अपने हॉस्पिटल से निकल रही होती है, लेकिन ये लोग कहाँ जा रहे होते हैं? कॉलेज। ऑब्वियसली इनका था कि जो कॉलेज में इन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था उसी कॉलेज जाने के लोग बात करते हैं। तो ये दोनों एग्री होते हैं और वहाँ कॉलेज के लिए निकल जाते हैं। Then Saira बोलती है, अच्छा सुन ना जान। तो जान बोलती है हाँ बोल। तो बोलते हैं वैसे अंशु को पता है कि अम, तू कॉलेज जा रही है? तो बोलते नहीं, मैं तो तेरी साथ आ रही हूँ ना। तो बोलते हैं हम्म। तो अंशु को कुछ और भी पता है या नहीं तेरे बारे में, तूने बताया या नहीं? तो जान बोलते हैं एक्चुअली मैंने उसे एक चीज़ नहीं बोला है। ये चीज़ वो बहुत धीमी वॉइस में बोलती है। तो सायरा बोलती है क्या हुआ, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है क्या आपके घर पे? तो बोलते नहीं यार, प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, लेकिन वहाँ पे कोई है जिसके वजह से हो सकता है प्रॉब्लम स्टार्ट हो। तो सायरा थोड़ा हैरान हो जाती है और ब्रेक लगाते हुए बोलती है मतलब क्या हुआ है, कुछ प्रॉब्लम हो रही है क्या वहाँ पे? तो वो बोलते हैं यार सायरा मैं तुझे क्या बताऊँ, एक्चुअली तुझे वो बंदा तो याद है ना, कौन? तो बोलती है ध्रुव। तो सायरा अपने दिमाग पे जोर डालती है, बोलते है ध्रुव, हाँ ये तो वही बंदा है ना जो तेरे पीछे क्रेजी है, पागल है। तो बोलते हैं हाँ वही। तो बोलता है सॉरी, तो बोलती है मतलब वो क्या कर रहा है तेरे साथ, वो उसने तुझे उसके साथ देखा तो नहीं है ना, या कुछ इश्यूज तो नहीं हो रहा है ना, बता तू। तो बोलते यार ऐसी कोई बात नहीं है, बट वो एक्चुअली अंशु के ही घर पे वो रहता है और अंशु का बड़ा भाई है। तो ये बात सुन के सारा तो फुल टू चौंक जाती है और बोलती है तुझे पता है ना कि ध्रुव है कौन, वो किस तरीके का साइको है, तुझे पता है ना? यार अब उसने तुझे जान लिया, अब पता नहीं अंशु के साथ क्या करेगा। तो बोलती है यार अब मुझे भी नहीं पता, लेकिन मुझे जितना पता है I hope so ऐसा वो अपनी बहन के साथ तो नहीं करेगा। तो बोलती तू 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 जानती है ना ध्रुव को?
उसके बावजूद भी ये सब बोल रही है। तो बोलती यार मैं क्या करूँ बता ना तू, मैं अंशु को इस चीज़ में नहीं ला सकती यार, मुझे लाना ही नहीं है उसको। तो बोलती है बट यार तू एक बार सोच ले। तो बोलती अच्छा मैं सोच लूँगी इस बारे में, तो अब चले हम या फिर यहीं पे बात करना है? तो बोलते अच्छा अच्छा बाबा चलो। ऐसे बोल के फिर से जो हमारी सायरा रहती है गाड़ी स्टार्ट कर देती है अपना कार, वहाँ से निकल जाते हैं कॉलेज के लिए। और कॉलेज में जाने के बाद देखते हैं कि उनके आधे से ज़्यादा फ्रेंड जो है आए रहते हैं वहाँ पे। करीबन छः से सात साल के बाद उस कॉलेज में एंट्री हुई रहती है, जिसे देख सभी हैरान होते हैं। और हमारी पुराने स्टूडेंट्स जो हमारी सायरा और जान के स्टूडेंट्स रहते हैं, मतलब फ्रेंड्स रहते हैं, वो जान और सायरा को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और सरप्राइज़ भी हो जाते हैं। बोलते हैं तुम लोग, मुझे तो लगा नहीं था कि तुम दोनों यहाँ पे आओगे। तो बोलते अच्छा क्या तुझे लग रहा था कि तू आएगी? हाँ। तो बोलते ओ बस बस कर बस, मैं समझती हूँ तू आएगी यहाँ पे, तू बता ना तुम लोग कहाँ हो यार, आजकल तो कांटेक्ट में भी नहीं हो। तो बोलते यार कहाँ रहेंगे, अपने जॉब पे ही हैं। तो बोलते अच्छा तो तुम लोगों ने अपना गोल पा ही लिया? तो बोलते हाँ पा तो लिया है, डॉक्टर तो बन गए हैं, लेकिन तो बोलते लेकिन क्या, तुम लोग का ये ड्रीम जॉब था और आई होप सो मैं तुम दोनों को जितना जानती हूँ तुम तो अच्छे खासे लेवल में हो गई। तो ये सुन के वो दोनों हंसने लगते हैं, बोलते कुछ भी। तो बोलते कुछ भी क्या? तो सायरा हंसते हुए बोलती है अच्छा बेटा हमें बोल रही है, तू भी तो किसी से कम नहीं थी, और मुझे जितना लगता है तेरे बारे में, मैं जितना जानती हूँ, तू तो अभी छोटी इंजीनियर से बड़ी इंजीनियर बन ही गई होगी ना। तो हंसते हुए दीपाली बोलती यार ऐसी कोई बात नहीं है। तो दीपाली की बात सुन के जो सायरा और हमारी जान रहते हैं वो हंसने लगती हैं और बोलती हैं बस तू ही है और बाकी के लोग कहाँ हैं? तो बोलते हैं यार वो लोग तो अंदर है, मैं तो जस्ट अभी आई हूँ, वो मैं थोड़ा काम था ना तो वहाँ से सीधा यहाँ पे आई हूँ। तो बोलते अच्छा चल फिर साथ में चलते हैं। ऐसे बोल के ये तीनों एक साथ एंट्री करते हैं। वहाँ पे एक साथ एंट्री करते हैं तो देखते हैं कि अंशु वहाँ पे है। तो ये चीज़ देख कर तो हमारी जान टोटली शॉक्ड हो जाती है। तो सायरा बोलते क्या हुआ, तू इस तरीके से स्टैचू की तरह खड़ी क्यों है? तो बोलते यार कुछ नहीं बस यूं ही, ऐसे बोल के वो चुपचाप आगे निकल रही होती है। तो वो उसकी ना बार बार नज़र हमारी अंशु के ऊपर जा रहा होता है, क्योंकि अंशु से बहुत सारी लड़कियां जो है चिपक चिपक के बात कर रही होती हैं, जिसे वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रही होती है, मतलब उसे अच्छा नहीं लग रहा होता है यार, उसे जेलसी फील हो रही होती है। <coughs> सॉरी।
और हमारी जो अंशु रहती है वो तो भाई अपनी ही चीज़ में मगन रहती है, उसे क्या पता कि कौन आया है कौन नहीं। और वो अपने फ्रेंड लोग के साथ बात करने में कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रही होती है। तो उसकी एक फ्रेंड रहती है, वो बोलती है अच्छा अंशु बता ना तू अभी कहाँ है? तो बोलती यार मैं तो आउटसाइड हूँ ना, एक्चुअली मेरा लास्ट ईयर अभी बचा ही है तो वही कंप्लीट कर रही हूँ। तो बोलते अच्छा तू कहाँ है? तो बोलते यार तू उसको छोड़ना, तू बता तू कहाँ है? तो बोलती यार मैं भी थोड़ा छोटा मोटा जॉब कर रही हूँ। तो बोलते छोटा मोटा जॉब, डेली तो टीवी पे आती रहती है, छोटा मोटा जॉब बोल रही है। तो बोलते हाँ तो वो मेरे आई होप सो कि मैं क्या कहूँ उसको। तो बोलते I hope so really, और जितना हमें पता है तो तो कुछ ज़्यादा ही फेमस है। तो बोलते हैं एक बंदी जो है हंसते हुए बोलती है हाँ तो किसी सेलिब्रिटी से तो कम नहीं है ना। तो हंसते हुए बोलते अच्छा तो किससे ज़्यादा हूँ? तो बोलती यार तू न्यूज़ चैनल की हेड है और ऑब्वियसली तेरी ब्यूटी किसी से कम नहीं है, तू इतनी गॉर्जियस है, सेक्सी है, ऐसे बोल के अनु उसका तारीफ कर रही होती है। तो वो बंदी जो है चने के झाड़ पे चढ़ने लगती है, बोलते ओ एम जी कॉलेज के टाइम मैं तुम्हें इतना ज़्यादा वो करती थी लेकिन तुम्हें मेरे ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं था, और देन अभी इस तरीके से बात कर रहे हो, हमसे फ्लर्ट कर रहे हो। तो हंसते हुए अंशु बोलती है यार ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे भी फ्लर्ट अपने फ्रेंड से ना करेंगे तो क्या किसी और से करेंगे। ऐसा बोल के अंशु जो है उसके साइड आंख मारती है। तो बंदी जो है थोड़ा शर्माने लगती है और शॉक्ड होके अंशु के साइड देखने लगती है। कुछ टाइम के बाद जो प्रिंसिपल रहता है वहाँ आ जाता है और बोलता है hello students, welcome welcome back. तो सारे स्टूडेंट्स जो है प्रिंसिपल के साइड देखते हुए हंसते हुए बोलते हैं यार ये प्रिंसिपल अभी भी यहाँ है। तो बोलते हैं हम्म क्यों नहीं होना चाहिए था क्या? तो बोलती यार मुझे लगा कि ये रिटायर हो गए हैं या कहीं और चले गए हैं। तो बोलती यार बट प्रिंसिपल प्रिंसिपल की जैसे ही अभी भी वैसी हैं। तो अंशु जो है हंसते हुए बोलती हम्म वैसे भी मुझे इस कॉलेज से गए हुए कितना टाइम हुआ है, बस तो तीन तीन चार साल ही तो हुए हैं ना, बट uh, हमसे भी सीनियर लोग आए हैं ना, मेरे को सुनाई में आ रहा था कि हमसे भी सीनियर आए हैं यहाँ पे। तो बोलते हाँ यार ज़्यादा नहीं आए हैं बट बोला जाता है मतलब उनका बहुत ज़्यादा रुतबा था इस कॉलेज में, अब उनसे मिलना तो बनता है ना। तो ऐसे बोल के नायरा जो है हमारी अंशु को बोलते हुए बो, सॉरी बोलती है और कहती है यार हमें तो पता नहीं है ना कि हमारी सीनियर कौन है, वैसे भी अगर पता चल जाए ना तो बाई चांस उनसे मिला जाए, ऐसे बोल के वो हंसने लगती है। तो वहाँ पे कुछ लड़कों का जो बॉयज़ का ग्रुप रहता है वो अंशु के पास आते हुए बोलता है हे बेबी। तो अंशु घूर के उसके साथ देखते हुए बोलता है रिहान तू सच में बोल रही हूँ मैं, देखो तू ना तमीज़ से बात कर ले मेरे से, नहीं तो पिट पिटी जाएगा, बता रहा हूँ, बता रही हूँ। तो बोलता है यार आज के दिन भी मुझे पीटने का तेरा मन करता है सीरियसली। तो बोलता है हाँ यार देख तेरे से कुछ होगा ना होगा पता नहीं, लेकिन ये तेरा तो हुलिया बिगाड़ने में लगी ही रहेगी, ऐसे बोल के वो बंदा बोलता है। तो जो रिहान रहता है गुस्से से उसके साथ देखने लगता है। तो वो बंदा जो है इधर उधर देखते हुए सीटी बजाने लगता है। तो अंशु बोलती है हाँ बात तो तूने ठीक बोला है रिहान, तू ना अभी भी बता रही हूँ अपने वो पे आ जा, नहीं तो पता नहीं क्या हो जाए, और ऑब्वियसली तुझे पता है ना मैं क्या कर सकती हूँ, ऐसे बोल के उसके कान से दूर हट जाती है। तो रिहान जो है थोड़ा सा वो हो जाता है, मतलब सॉफ्ट हो जाता है, क्योंकि यार इतनी इतने टाइम के बाद जो अंशु रहती है उसके इतना करीब आ रही थी है। और अंशु उस टाइम की डीवा रहती है जो कि किसी से कम तो रहती ही नहीं है। तो बोलती है अम, अम, अ, नायरा बोलती है यार अ, अंशु तू तू मेरे साथ आएगी क्या? तो अंशु बोलते कहाँ? तो बोलती यार किसी से मिलाना है चलना, ऐसे बोल के उसका हाथ खींचते हुए कुछ फ्रेंड लोग रहते हैं उनके जो सीनियर ही रहते हैं उनके पास लेके चली जाती है और उनसे बात करने लगती है। जो नायरा रहती है वो बोलती है अंशु, तो जो हमारी अंशु रहती है नायरा के साइड देखने लगती है। तो नायरा बोलती है अंशु ये मेरी सिस्टर है और सिस्टर ये मेरी फ्रेंड अंशु है, मैं जिसके बारे में बात करती थी ना ये वही है। तो जो बंदी रहती है जो नायरा की सिस्टर रहती है वो बोलती है हम्म अंशु मेरी सिस्टर ना लिटिल सिस्टर कुछ ज़्यादा ही तुम्हारे बारे में बात करती है, पता नहीं तुमने ऐसा क्या जादू किया है उसके ऊपर कि वो तुम्हारा बात करना बंद ही नहीं करती है। तो अंशु शर्माते वो बोलती है कुछ भी आप बोल रहे हो यार, वैसे भी हम बेस्ट बडी हैं, सो ऑब्वियसली हम लोग के बीच ये सब तो होता ही रहता है। तो हंसते हुए जो उसकी बिग सिस्टर है उसके चिक्स को खींचते हुए बोलती है वैसे तुम कुछ ज़्यादा ही क्यूट हो, ऐसे बोल के उसके चिक्स को खींचने लगती है। दूर से कोई उसे बहुत गुस्से से देख रहा होता है और बोल रही होती है वो यार ये बंदी उसका चिक्स इस तरीके से टच कैसे कर सकती है, मैंने आज तक उसका चिक्स को टच करने के बारे में सोचा भी नहीं था और ये बंदी ऐसे कैसे कर सकती है। जिसके साथ उसकी फ्रेंड खड़ी थी वो बोलती यार क्या हुआ है, कुछ प्रॉब्लम है क्या? तो बोलती नहीं कुछ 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 प्रॉब्लम नहीं है, बस यूं ही। तो बोलती है यार मुझे तो कुछ डाउट है। सारा उसके साइड घूर के देखने लगती है। तो बोलती है नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। तो बोलती है क्या ये अंशु ही है ना, मैंने कुछ टाइम से इसको बहुत ज़्यादा एब्सॉर्ब कर रही थी। हाँ मैंने फर्स्ट टाइम में उसको देखा था, लेकिन थोड़ा थोड़ा इसका फेस तो मुझे याद था। सो क्या ये वही है? तो वो हमारी जान थोड़ा शर्माने लगती है और बोलती है आम, आ, हाँ ये वही है। तो बोलती है क्या ये हमारी जूनियर है या सीनियर है? तो जान बोलती है I don't know, I hope so, I think मेरी जूनियर हो सकती है। तो बोलते मेरी, तेरी कहाँ, हम दोनों की जूनियर है। तो बोलते हाँ हाँ हम दोनों की जूनियर है, ओके। तो बोलते हैं अच्छा तो इसलिए इसलिए तो इस कॉलेज में वो एंट्री ली है। और जितना उसे देखकर लगता है कि जितने भी लोग उसे जानते हैं ना, कुछ ज़्यादा ही उससे अट्रैक्ट हैं। देखो उस लड़की को, देखो कितना ज़्यादा उसे चिपक रही है, और एक तो उसका चिक्स ही खींच रही है, देखो कितना प्यार से। ऐसे बोल के जो जान के सामने उसका जो है ये कर रही होती है, मतलब जेलस करवा रही होती है। ऊपर से ऊपर से तो हमारी जान गुस्से से पूरा लाल बाल हो रही होती है, साथ में सारा की वो सारी बातें जिसे सुनकर हमारी जान का जो है गुस्से का लेवल हाई हो जाता है और बोलती है तू चुप कर जा, तू चुप कर जा, मैं बोल रही हूँ, इस तरीके से बात ना कर। तो बोलती है अच्छा मैंने क्या बात किया है, मैंने तो कुछ किया ही नहीं है, वो सामने जो हो रहा है मैं तो वही तुझे एक्सप्लेन कर रही थी, बता रही थी। तो बोलते अच्छा तू जले पे नमक छिड़कने का काम कर रही है क्या, तू ना मैं बता रही हूँ, तू तू ना बस कर जा, मैं बता रही हूँ। तो जो सायरा रहती है वो हंसते हुए, ओह मेरा बेबी को गुस्सा आ रहा है, और मेरा बच्चा जेलस भी हो रहा है, हो। तो जो हमारी सायरा के साइड जो हमारी जान रहती है वो घूर के देखते हुए बोलते तू रुक मैं बताती हूँ। ऐसे बोल के वो सायरा का जो है हाथ पकड़ने के चली जाती है, मतलब उसे थप्पड़ मारती है। तो जोर से सायरा जो है चिल्लाती आउच। तभी जो हमारी सारे वहाँ पे स्टूडेंट्स रहते हैं उन सभी का ध्यान इन दोनों के ऊपर चला जाता है। और इसी दौरान हमारी अंशु का भी ध्यान हमारी जान और सायरा के ऊपर चली जाती है। तो जान जो है, जान और सायरा को देखकर तो हैरान हो जाती है और बोलती है यार ये दोनों यहाँ पे क्या कर रही हैं, आ, ऐसे बोल के थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाती है और उनके साथ देखने लगती है। तो अंशु को उनके साइड देखते हुए हमारी सायरा देख लेती है और बोलती है यार अंशु हमारे साइड इस तरीके से क्यों देख रही है। तो जान भी अंशु के साइड देखने लगती है। तो अंशु सच में उनके साइड बहुत ज़्यादा घूर घूर के देख रही होती है, मतलब उसका पूरा नज़र जो है उन दोनों के ऊपर टिक ही जा रहता है। तो बोलती है हाँ बट क्यों मुझे ऐसे क्यों देख रही है, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा है। तो बोलती है I think उसे लग रहा होगा कि हम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्या बवाल मचा रहे हैं, ये हम जो नौटंकी कर रहे हैं यो यो क्यों कर रहे हैं। तो वो बोलते हैं बट यार हम, हम छोड़ो, ऐसे बोल के जो सायरा रहती है वो हमारी जान का हाथ पकड़ के आगे जाने लगती है। तो अंशु जो है उन दोनों को देख लेती है बट उनके पीछे बिल्कुल नहीं जाती, क्योंकि अंशु जो है हमारी जान से थोड़ा गुस्सा रहती है और रूठी भी रहती है, क्योंकि आजकल हमारी जान कुछ ज़्यादा उसे भाव नहीं दे रही होती है, जिसकी वजह से उसे गुस्सा तो आ ही रहा था और जिसकी वजह से उसे लग रहा था कि उसने शायद ज़बरदस्ती जान से शादी किया है और बीच में उनके बीच जो फ्रेंडली रिलेशन आ भी रहा था वो मेरे वजह से ख़राब हुआ है। हाँ वैसे भी जहाँ पे प्यार नहीं रहता वहाँ पे रिलेशन भी नहीं रहता है। चलो कोई ना, ये सब अंशु अपने मन में सोच रही थी, आई I mean mean, ख्याली ख्याली पुलाव पका रही होती है, जिसे हमारी जान नहीं पता कर पाती है, जिसकी वजह से वो दोनों के बीच की जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी ना वो थोड़ा बढ़ती जा रही होती है, जिससे जान और हमारी अंशु थोड़ा दूर होते रहे होते हैं। अंशु जो है उससे दूर चली जाती है अपनी फ्रेंड के साथ और कुछ टाइम के बाद वहाँ पे डांस स्टार्ट हो जाता है। अंशु अपने फ्रेंड लोग के साथ डांस कर रही होती है, हमारी जान सायरा और हमारी अम, उसकी एक फ्रेंड थी उसके साथ डांस कर रही होती है। जितने भी उनके ग्रुप मेंबर्स रहते हैं उनके साथ डांस कर रहे होते हैं। प्रिंसिपल मैम जो रहती है सभी से अच्छे से बात करती है, कुछ स्पीच देती है, कुछ भाषण वगैरह जो होता है ना, लेक्चर वगैरह जो है वो देती रहती है। सारे स्टूडेंट जो है बोर हो रहे होते हैं, यार अभी भी इनका जो ये बोरिंग लेक्चर अभी तक फिनिश ही नहीं होता है, कभी भी भाषण देना स्टार्ट ही कर देते हैं। सारे स्टूडेंट से बात सुन के बहुत हंसने लगते हैं, क्योंकि सच में आप लोग को पता है ना टीचर लोग कितना ज़्यादा लंबा चौड़ा स्पीच देते रहते हैं, जिसे सुनकर सच में स्टूडेंट्स का जो है दिमाग ख़राब हो जाता है, जो कि मेरा भी होता है यार। बस बताओ, मेरे कॉलेज में ऐसा स्पीच शुरू हो जाता है ना तो मेरे को सच में गुस्सा आता है। चलो स्टोरी के साथ चलते हैं। तो सेम इस तरीके से इनका स्पीच चल रहा होता है, सभी एक दूसरे में लगे रहते हैं। कोई तो भाई अपना मुंह फाड़ रहा होता है कि यार मुझे नींद आ रहा है यार, इतना स्पीच नहीं सुन सकता मैं। और एक बोलती है यार सच बोलता है यार तू, मेरे को सच में नींद आ रहा है, ऐसे बोल के वो निकल जाता है और एक चेयर पर आराम से बैठ जाता है। और दूसरे साइड सारे स्टूडेंट जो है सभी का ध्यान टीचर से उठ के इधर उधर अपने फ्रेंड लोग के साथ मिल रहा होता है। कोई अपने सीनियर को पटा रहा होता है और कोई अपने जूनियर को लाइन मार रहा होता है। सेम भाई, पटाना और लाइन मारना सेम रहता है। सभी एक दूसरे को फ्लर्ट कर रहे होते हैं और सभी इस चीज़ को एंजॉय कर रहे होते हैं। लास्ट टाइम इन दोनों का जो अंशु और हमारी जान एक दूसरे के सामने आ तो जाते हैं, लेकिन वो एक दूसरे के साथ देखते ही अपना मुंह मोड़ लेते हैं। जैसे सायरा भी नोटिस कर लेती है और बोलती है यार इन दोनों के बीच कुछ हुआ है क्या, जो इस तरीके से एक दूसरे को इग्नोर कर रहे हैं।
और वो कुछ करना चाहती थी, लेकिन जो हमारी अंशु रहती है वो कॉलेज से निकल जाती है और जान भी उसे देख लेती है। जान को थोड़ा हर्ट होता है कि यार ये इस तरीके से चली क्यों गई, ये हमसे बात भी नहीं किए, क्यों, हमसे कोई प्रॉब्लम है क्या, या हमने कुछ किया है या कुछ बिगाड़ा है जो कि ये हमसे बात नहीं कर रहे हैं। ऐसे बोल के थोड़ा सा जान को भी गुस्सा आ जाता है। वो उसके अपनी फ्रेंड के साइड देखते हुए बोलते चल अब तू यहाँ से। तो सारा बोलती यार बट अभी तो पार्टी शुरू हुई है। तो बोलते मुझे पार्टी वार्टी करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तुझे आना है तो आ, नहीं आना है तो मत आ, मैं होगा तो हॉस्पिटल चली जाऊँगी, ऑटो ले लूँगी और मैं चली जाऊँगी। ऐसे बोल के वहाँ से निकल जाती है। तो सायरा भी ना चाहते हुए भी हमारी अंशु की सॉरी जान के पीछे चली जाती है। ये दोनों सीधा हॉस्पिटल चले जाते हैं। जिस दर, दरमियान अंशु बहुत गुस्से में रहती है। हॉस्पिटल में जाने के बाद भी कुछ पेशेंट से वो अच्छे से बात करती है और जो पेशेंट आप लोगों को पता ही है ना कि हॉस्पिटल में कुछ अजीब से पेशेंट्स भी रहते हैं, जो कि बॉयज़ वगैरह रहते हैं, जो खुद के एटीट्यूड में रहते हैं, एरोगेंट रहते हैं। सेम टू सेम जो हमारी जान को भी ऐसे ही कुछ पेशेंट मिलते हैं जिससे वो गुस्सा हो जाती है। उससे भी जिस तरीके से वो बात करता था वैसे ही हमारी जान भी उसको रिप्लाई देती थी, जिससे वो बंदा जो है चुप हो जाता है, क्योंकि उसे समझ आ गया था कि यार ये बंदी का जो है सर कुछ ज़्यादा ही गर्म है। और ऑब्वियसली अगर हम बताएं कि हमारी जान जो है टॉप थ्री डॉक्टर्स में उस हॉस्पिटल में आती थी, जो कि टॉप थ्री बहुत बड़ी बात होती है यार। वो पेशेंट चुप हो जाता है, उसे समझ आता है इसका कुछ तो हुआ है इसलिए इतना गुस्सा है, तो इसे अभी तो बात नहीं कर सकता, ऐसे बोल के वो चुप हो जाता है। और जितने भी वहाँ पे स्टाफ रहते हैं, I mean जो पेशेंट रहते हैं, जो एरोगेंट साइड के रहते हैं, वो लोग भी जो हमारी जान का गुस्सा देखकर बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाए रहते हैं, मतलब हो ही नहीं गया, पूरा शॉक्ड ही हो गए रहते हैं। सो हे गाइस, आपको स्टोरी कैसे लगी ज़रूर बताइएगा और देखते हैं कि स्टोरी में क्या होता है। आखिरकार हमारी जान और अंशु के रिलेशन में कुछ दरारें आनी तो स्टार्ट हो गई हैं। क्या ये दरार भरता है या फिर गहरा होता है, या फिर ये सब ध्रुव कुछ प्लानिंग करके इन दोनों के बीच कुछ तिगड़म करता है, जिससे ये दोनों का रिलेशन पूरी तरीके से पूरे तरीके से फिनिश होता है। ये सब जानना बहुत दिलचस्प होगा और कितना दिलचस्प होगा। Okay so guys, sorry first of all, क्योंकि आजकल स्टोरी बनाने में मैं कुछ ज़्यादा ही नकारापंती कर रही हूँ, काम चोरी पना, क्योंकि यार ऑब्वियसली यार बहुत गर्मी हो रखी है। जब भी मैं स्टोरी बनाने स्टार्ट करती हूँ मेरे को नींद आने स्टार्ट हो जाता है और मैं पता नहीं किस मुद्रा में किस निद्रा में चली जाती हूँ, मुझे खुद को नहीं पता। और मेरा पूरा स्टोरी का वो हो जाता है, कबाड़ा हो जाता है, जो सस्पेंस डालना रहता है वो भी डालना भूल जाती हूँ, जिसके वजह से आजकल मेरा खुद पे ध्यान नहीं रहता है और मैं किसी चीज़ पे ध्यान डालने का मेरा कोई ये नहीं रहता है। सो सॉरी, मैं ट्राई करूँगी कि मैं स्टोरी को बेटर बनाने का जितना भी मेरे से होगा मैं करूँगी। ओके बाय, ध्यान रखिए आप।